यह कम से कम चार पांसो तो बैकेंसी आई चोगी है और स्या कोई भी ब्रांच हो चाहिए आपकी सिवील हो चाहिए सिवील से विलंग करते हो या मैकेनिकल से विलंग करते हो या एलेक्टिकल से विलंग करते हो सारे ब्रांच वाज बैकेंसी है और यह बैकेंसी जूनियर इपॉर्टेंट आप लोग के लिए जितना लोग प्रिपेशन कर रहे हैं ओके तो चलिए और टेली ग्राम ग्रूप पर यह मैं डाल दूँगा नोटिफिकेशन टेक्निकल अंडरिस्कोर एक्जाम वन पर प्रॉपर वीडियो एकदम मस से देखिएगा अब लोग के स्वागत है टेक्निकल एकदम योटीब चैनल में किछ सव द्या हैं यारतियों वाइक वेकैंशिस अाचुकी है बंपर वाइकैंशिस आचुकी है जे ही में गालकर बहुत बंपर वेकैंशि Bowl jets सब्सक्राइब करेंगे इस वीडियो में और पीडियाप टेक्निकल अंडेस्कोर एक्जाम वन पर मिल जाएगा सिविल एलेक्टिकल मेकैनिकल सारे के लिए गुरूब बी और गुरूब सी की वेकंशी है और तिरपुरा में हाया तिरपुरा पब्लिक सेविस कमिशन में अग में 54 SC में 30 है उसके डिगरी में जूनियर इंजिनियर मेकैनिकल की पोस्ट 12 है सेम चीज है बाकि डिगरी जूनियर इंजिनियर एलेक्टिकल में 12 पोस्ट है बाकि डिप्लोमा होल्डर के लिए 176 वेकंशी है तो यहां आपके आपके सामने नजर आ रहा होगा तो यह सारी जूनियर इंजिनियर इंजिनियर मेकैनिकल लिए 12 है तो अच्छी खासी वेकंशी हा तो 176 टॉल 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 यह सारी वेकंशी आपके सामने नजर आ रहे है बाकि व बीमेंस जो होती है और नारतिय है नूछ लड़किया होती ने लिए अलग से वेकंशी है बाकि देख सक तो यहां पर आपकी जो वेकैंसी न 점 오빠 के लिए आप यहां पर देखोगे तो यहां से टोड़न नमर पोस्ट टेटरard थाटी थी परसेंट रिजर्व है क कि लिए और उसको डिग्री में आपके फोर वेकैंसी पोर डिपलोमा के लिए 60 वेकंसी ये रिजर्व है उसके बाद यहां पर आओ कि अप्टेंड डिग्रीन कंसर्केंट टेक्नोलिय मैनेजमेंट के लिए इजुकेशन कॉलिफिकेशन का जूनियर इंजिनर ग्रेड वी डिपलोमा ठीक है तो यह सारी चीज़े हैं और आई एज की एज की बात किया जाए यह जो आपकी होनी चाहिए अठारे से चालिस के बीच चाहिए चीज़े 24-8-2023 के बीटमें देखिए सेलेक्शन प्रोसेज की बात किया जाए तो आपका 27-10-2022 तीजे रूल भी काल्ट the combined competitive exam rules मना था डेट अब समीशन जो लास्ट होगा चोवी साड़ दोजार तेइस को होगा selection process क्या होगा preliminary exam में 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 आपके सो मार्स आने वाले सो कोशन होंगे और बाकी आगे के सारी डिटेल्स होंगे और रिटन की बात किया ज़िए 500 मार्स के होने वाले हैं ठीक है तो उसके बाद आपके interview होंगे जिसमें carry 50% 50 मार्स के होने वाले preliminary exam जो होंगे आपके general composition 10 मार् के लोकल और नेशनल और इंटरनेशनल दा engineering aptitude 80 मार्स के टोटल 100 मार्क से नेगेटिव मार्किंग इसपर्टेट टी एपसी नॉम्स में इस एक्जाम की बात किया जाए आपका general study 100 मार्स के आने वाले हैं तो यहाँ देख़ोंगे जर्नलिश्टी 100 मार्स के वान आवर डिए बाकि ऑप्शनल में 200 मार्क्स इन इच पेपर 3 डिवरेशन बाकि शीविल इंजिनिंग वांड मैकलिकार इंजिनिंग और यह सारी चीजें इंटर्व्यू आपका 50 मार्स का होने वाला पर परसनालिटी टेस्ट टेर नंबर आप कंडिडेट काल इंटर्व्यू परसनालिट आपको मिल जाएगा ओके अप्लिकेशन वोस्ट आप 24 साथ दोहजर तेश सकते हैं 25 साथ दोहजर तेश से हैं ठीक है तो यह सारी चीजें बहुत तगड़ा है बाकि आपकी फीज की पाची 350 रुपीज फीज है गरूपी घजटेट वोस्ट की फीज है बाकि गरूप सी की सेवन अक्टूबर तो साथ अक्टूबर को इसका एक्जाम होने के चांसे हैं तो यह टेलिग्राम ग्रूप में डाल दूबगा टेक्निकल अंडरेस्कोर एक्जाम वन पर पीडियाप उहीं पर मिलेगा तो विजिट एंड वास एंड बजी मतलब देख सकते हो बाकि अपन असेस्मेंट अपनिशन एंस्वर की यह सारी चीज़े हैं तो वीडियो अच्छी लिए लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ऐसी इंफॉर्मिशन पाने के लिए और ऐसी बैकेंसिस के बारे में पाने के लिए होगे तो थैंक्यू गाइज और बाय बाय गाइज और एंट आए केर गाइज